15 मतलब मैं बात कर रहा हूं दोस्तों यहां पढ़ना प्रॉक्सिमेटी सेंसर है ठीक है बहुत सारे वीवो के फोनों में प्रॉक्सिमेटी सेंसर में लोग पीछे टेप लगा दे रहे हैं क्यों कारण पता कलो ना कि टेप मन नहीं लगाना पड़े आप टेप लगा के कस्ट् कमेंडी खुलते हैं बता देता दे को यह लाइन जा रहे हैं बोड़ियों का पड़िहास करना नहीं चाहता बड मैं क्या करूं मैं आप लोगों की सोच नहीं बदल पा रहा हूं मैं चाहा रहा हूं कि आप दुकान में बैठ के अपना कितना वेस्ट कर रहे हो टाइम और जंपड मारा था और बस और जंपड मारने के बाद में चब नहीं हुआ तुले के वो मुबाइल फेड ये स्टूडने के तुल मेरे पास बापस आ गया अरे लोग उपो ए 15 में बता रहे हैं कि सर यहां से कुछ नहीं होता यहां पर रहे ना एक रजिस्टर लगा होता है यह और भाईया किसी ने रजिस्टर भी लगाया है और जंपड भी मारा है अरे यार बहुत मजा रहे हैं इसको बनाने में और भाईया सुनो यहां पर रजिस्टर भी लगाया है सिर्फ अपनी जित के मार्केट में हो क्या रहा है मार्केट में हो रहा है कि आपके पास अगर कोई फोन आ रहा है और आप ऑगर चीज़ों सीक सीक नहीं रहे हлись और चीजों को आप टाइ publiश में कर रहे हो तो आप टाइम पास में कौन सा बिजनेस कर रहे हो आप बहुत सारे यूटूबरों के वीडियो देखते हो और आप उसमें सीखते हो कि भी मुबायर रिपेरिंग में काफी प्रॉफिट है पैसा कमाएं यह सारी करें वो चीज करें और दुकान खोल कर बैठ जाते हो पैसा लगा कर और उसके बाद टूल उल खरीदने लगते हो पर आप प्रॉपर ट्रेनिंग लेते ही नहीं हो अब एक ऐसा बिजनस कर रहे हो जिसके आपको ट्रेनिंग नहीं है जिसमें आपको नौलेज ही नहीं है और उसके बाद में आप उस दुकानदार अब वो दुकानदार क्या करेगा वो अपना लॉस करेगा और दुकान मन कर और जीवन वर्ड यही वो लेगा कि मुबायर रेपेरिंग में पैसा ही नहीं है यह वेस्ट है यह सारी चीज है बस अपना उल्लू सीधा करने के चक्कर में लगे होते हैं यह वीडियो आप लोगों के आखे खुलने के लिए यह वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि मैंने इसमें एक OPPO A15 के एक एरर को बनाया है अब जो आया था उनके हिसाब से यह बैटरी एरर था पर एक्चल में जो इसका फॉल्ट का वो चार्जिंग एरर था तो दोस्तों हमको बैटरी और चार्जिंग एरर के बीच का अंतर पता होना बहुत ज़्यादा जोड़ी है जो म OPPO का मोबाइल A15 में आने वाला चार्जिंग लोगो है जो कि बिलिंक करता है और रैड और वाइट में और यह फॉन चार्ज नहीं होता है अब अगर इसके बात करेंगे तो पॉइंट जीरो तक यह जाकर स्टेबल हो जाता है उसके बाद यह फिर जाकर पॉइंट डवल पर आज आता है बैक टू जीरो अब दोस्तों सबसे बड़ी बात मैंने देखो नोटेस करें यहां पर लिका है ओपो चाजिंग एरर और बैटरी एरर आपको अंतर परता होना बहुत जोरी है जब यह फोन मेरे पास आया था सो आईए मैं इसकी कंडिशन आपको बताता हू देखें दोस्तों यह वीडियो मैं पूरा पैक्टिकल है यह वीडियो थोरा बड़ा हो सकता है पर आपकी आखे खोलेगा आपको अंदर से जंकोरेगा आपको यह बुलेगा कि उठो चलो ट्रेनिंग लेने का टाइम हो गया है अगर हम दुकानदार या अगर हम इन कलासि में दिन लुदाव कर रहिंए तो फिर तो फिर कियो कि अपना पैसा वरभात कर रहे हैं क्यों घर najhog के ऐतना कर आ 활िध आप कर रहे हूए यह कर रहे हो क्यूँ बच्चा वहवारिक बनता श्कूल जारे बच्चा जो आप यूट्व में सिखा है बच्चा उसमें से 10 पसंड वो चीज न सीख कोई दूसी चीज सीख लेगा आप समझो जब एक बच्चा एक ओनलाइन क्लास नहीं ले पा रहा है आज की डेट में ओनलाइन कितने सारी चीज़ें जो बंद हो चुकी है ओनलाइन चीज़ें देने वाले इंसिट्यूट अपने आप देखिए जब यह फॉन मेरे पास आया था तो फॉन की कितनी बड़ी कंडीशन थी मैं अगर इसकी कंडीशन बात करूँ सबसे पहले जब मैंने बैट्टी के रेटर पे चेक हिया था पूरा यूवी गलू से लगाया हुआ फॉन था और यहां पर एक दो जंपर पर यहां पर किसी यूटूब किसी भी टेक्णीशन ने उस पर इक चार्जर पड़ के इस फोन को ब Marshmolog मतना रहा है बतलब उनको यही नहीं है बनाना है वह दो सिधा लोग से लिए डक को ब्रदी ड़ाइन का यही यह द् पर यह दूंकर पर डियखनीकर बाद दोस्तों ज जाएंगे जब मैं आपको इसके बैक्वर्ड की कहानी बताऊंगा, नोटिस करो, जब इसके बैक्वर्ड में देखा तो इसके बैक्वर्ड में बहुत तर ही यूटुवरों जो कि अपने वीड़ो डालते हैं, हां उनके मुबाईल में वह एर्र में आस आता है, पर उनके मु 查 अपर लगा हुआ और इस लाइन के साथ मतलब एक की लाइन और ठेस की लाइन के साहथ इस तरह से लगा हुआ इसको कि सो यहां से और एक चमपर यहां पर बना SpaceX आप Tempera टो क्या यह तरीका सही है हां यह तरीका सही हो सकता है प्थे नहीं मिल रहा है यूटूब बजो आपब से आपको एफटी के बात करूँ तो ओपो एफटी में या मैं बात करूं अब इस 12 यहां पर ऑन ना प्रोक्षिमेटी सेंसर है थी कैड़ है बहुत सारे वीवो के फॉनों में प्रोक्षिमेटी सेंसर में लोग पीछे टेप लगाते रहे हैं त्यूंअ कारण पता जो ना कि टेप मत नहीं लगाना पड़े तेप लगा के कस्टमर को दे रहे हो हमारो ही टेप आप उसकाईलू कम हो गया टेप निकल गया कस्टमर फिर आ जाएगा और कस्टमर आए गाएsh क्या ही बनाए इस मोबाइल को बनवाने का पैसा भी जार तो आप कुछ चंद टेक्निशन की वज़े से टेक्निशन का नाम बदनाम हो रहा है क्योंकि हम बिना सीख कर एक काम कर रहे हैं यह बिलकुल वैसे ही काम वैसे ही हो गया कि बिना सीखे हुए सीधे अपनी कार महेंगी कार में बैठ कर अबनी महेंगी कार को चलाना उसके बाद उसको ठोकना और यार मैं तो यूटूब से देखा कोई वीडियो अच्छा मिलानी में क्या करूं यार आपने आपको दोस्त देना बंद करो और दोस्तों लोगों की सुनना भी बंद करो जो आप से यह कहते हैं कि YouTube से देखो, सीखो, मैं बोलता हूँ, आप उन्हीं लोगों को देख लो, वो कहीं न कहीं भी सीख करा के बैठे हुए हैं, इस इंडिस्ट्री में, अगर प्रॉपर ट्रेनिंग लेना है, आप सही इंसिटूट का चुनाओ करो, आप मैं नहीं बुला, आप इस अटेली को मेरे यहाँ पर आप और बसक्रोछ यहँ पर बतार हैं, यहाँ पर एक रज इस जमपर मार दो और पर यह यहाँ पर टीव olm काम कर दो है अब ये 90% जिन यूटुबर होने इस पर ये case study बनाए होगी, उनको ये भी नहीं पता होगा, ये line case पर जा रही है, और कौन सी ये line है, तो मैं सज बता रहा हूँ, ये line क्या है, तो ये और सीधा jumper माल दे रहे हैं, क्योंकि एक solution चाहिए बस, कि एक register को jumper माल देने से, अगर मे इसे काम को daily करना चाहते हो, जिसमें इसे भी वीडियो के तुरू आपका काम हो जाए, और अगर वीडियो ना हो, तो आप सैट को रेटन ही, आपने काम ही को रेटन कर दो, और आप बिल्कुल खाली हाथ बैटो, तो दोस्तों ये गलत है, तो मैं ये ही चाहूँगा इस वी बोलते हैं, इन्सिटूट, मैं तो सचच बता हूँ, सिक्माटिक शीखने की ज़रुवत ही नहीं है, आप सर्केट को काम सीख लो, आप ये सीख लो कि एक सर्केट काम क्यासे करता है, अगर अब अब सर्केट का काम सीख लोगे तो आपको सिक्माटिक की जरुवत इसके पर वीडो लाओंगा कि बहुत सारी स्टेक में बोलनियों के यहां पर दिखाँँगा अगर वीडो देखकर वह स्टेक को सुधार देता है तो बहुत अच्छी बात है नहीं say में यहां पर जमपर मारने के बज़े से सब यह सब जो भी बना है मेरा उसको प्रबर डिग्नॉस करके और आई सी के अदर मास्य मास्क जो भी है हम आप एंडर की है और हमने आई सी के अंदर के पैट से जब कि इस फोन का स्कोमाइट da भी नहीं है फिर भी हमने इस फॉन को बनाया सो कैसे बनाया इस फॉन को इसकी के स्टडी में आपको पूरे इस वीडियो में देने वाला हूं और इस वीडियो को इंजॉय करो और सीखो मिलते हैं किसी और आप सभी लोग एक फॉन है में पास ओपुक का कि यह मैं दिखाना चाहूंगा है तीक है अब इस फॉर्म में वर्क भी हुआ है मैं पहले बता देता हूं यह देखो यहां पर देख लो जो करेटर की क्या हालत की है तो जहां तक मुझे लग रहा है जहां तक मुझे लग रहा है कि इस फोन में बैट आइडी और थरम की लाइन पर काम किया हुआ है आचा है जुद में एरर क्या है में एरर दिखाना चाहूंगा तो एरर देख लो इस फोन में कि जैसे हम चार्जर में लगाते हैं हमें यह दिखाई देता है सिम्बोल यह देखो दिख रहे हैं यह लाल सिम्बोल दिखाई देगा और यह ब्लिंक करता रहेगा फिर से देखाता हूं जैसी चार्जर लगाएंगे यह सिम्बोल दिखाई देगा फोन बाइबरेट किया यह देखो और अब देखो कि फोन में बैटरी भी लगी है केबल भी लगी है सारी चीज़ ओके है तो आई यह सिको बनाते हैं मैं आपको अपने केस ट्रडी से यह बहर बोलना चाहूंगा जब भी आयसे कंडिशन में न आपको काम काम मिले आपको लगे कि आई तो काम हुआ है आपको काम लगे कि आपको काम हुआ है तो क्या करें बहले तो PC भी को आइटिफाय करें आई डियाग्नोज नोडिस करेंगे कि हम PC में चेक करेंगे कहां कहां काम हुआ है कि दो यह सारे वायर ना मैंने हटाएं कि पहले तो अब पुराना जितना भी काम है उसको हटा दू अब आप देखो यह test point का क्या हाल किया है यह test point निकाल दिया है यहां से पत्रा निकालते समय यह पूरा ट्रक है निकाल दी मतलब अब निकलिए कि नहीं निकलिए और चेक करना पड़ेगा अब अब देखे बुरा हाल है करनेक्टर को result करके लगाना पड़ेगा तो सबसे पहला case study यह है करनेक्टर को result करो या change करो यहां पर jumper मारा था यह देखो यह सब यूटूब से देखके देखो दो वाय दिख रहे हैं ना क्योंकि अगर वो चाहते तो diet component में मार गयते हैं और वो दो वाय पर क्यों मारे इतना सब क्योंकि यूटूब वाल उन्हें बता है होगा जैसे भी आप मेरा वीडियो देख रहे हूं कि चलो ठीक है तो फिलाल तो इन सब को हटा दिया है और और यहां पर चेक कर सकते हैं देखिए दो वायर का जंपर मारा था यहां पर यह देखिए हुँ हूं कि यह आपका नहीं है ना नहीं है तो सबसे पहले हम जी यार उठाएंगे कि कनेक्टर पर तो मैंने डायोड मोड यूस किया हुआ है और देखिए मैंटी मीटर पर ठीक है अब तो यह भी बैट है इसको रिवर्स लेंगे ठीक है तो शॉर्टिंग तो नहीं है यह ग्राउंड है पहले दिखेंगे कि पिने कितनी है तो नोटिस करो पिने अलग अलग है यहां भी अलग पिन है यहां बड़ भी अलग पिन है और यहां भी कोई बीप नहीं है अच्छा यह पिन एक है ओके यह कूल तो टॉटल पर अगर बात करेंगे तो यूटूब की देन यहां से उठाकर यहां पर जंपर मारा था यह देखो यह दिख रहे हैं आपको देखाता हूँ यहां पर जंपर माला था और बस और जंपर मानने के बाद में छब नहीं हूआ तो मोबाइल फेड रहती है इस चुढने पर बापस आ likewise मतलब उनको बन आप उनको देखना है उनको यह नहीं दहना है कि लाइन ओके नहीं है जंपर मार दो और यूटूब के बता रहे हैं कि यहां से यहां तर जंपर मार दो अब आप सब लोग चेक कीजेगा मैं डायोड रेडिंग रिकाल रहा हूँ इस पॉइंड की आप लोग चेक कीजेगा देखें एक चरह ग्राउंड पर रखा एक चरह यहां पर रखूँँगा एक लाइन मेरी आईडी की लाइन है एक लाइन मेरी ठरम की लाइन है ठीक है नोटिस करो यहां पर देखो आपको डायोड मोड पर रेडिंग दे रही है और यहां पर भी देखो आठारा सो पंदरा सो तो 1.5, 1.8 अब यहां पर च्छेक करेंगे आप यहां पर चेक करेंगे नोटिस करो पंदरा सो नोटिस करो अठारा सो तो भीया जब पंदरा सो और रेडिंग आ रही है तो आपने जमपड मारा क्यों इनलब क्या chase क्योंकि YouTube में बता दिया किसी भाईया नहीं, कि भाईया दूकान वाले टेक्निशन कहां इंसिक्डूरे में रहा हु तुम तो बेबकूब बन रहे हो तो मैं तो लूट रहा है ये हैं ये लोग तुम तो सीधे यहां से उठाना एक जंपर और यहां से मार देना और मेरा पॉन तो ऐसी बना आपका भी बल्चा है तो इस भाईया ने यहां से जंपर मार दिया आप सबसे बड़ी बात है दोस्तों आप इंसिट्यूड में जाओगे नहीं तो कैसे सीखोगे बहुत सारे लोग अच्छा एक और चीद दिखाता हूं बहुत सारे लोग उपवे 15 में बता रहे हैं कि सार यहां से कुछ नहीं होत यहां पर ना एक रजिस्टर लगा होता है यहां पर एक रजिस्टर भी लगा है और एक जंपर भी पड़ा है और यहां पर डायोड रीडिंग लूँगा नो देख यहां पर घिसा हुआ भी है सारे कांड करम सब करके वैटे लोग देखो यहां पर भी 500 कुछ रीडिंग आ बढ़ लुको आता है इतना सब के बाद भी आ उसको दिखाता हूं मैं इतना सब के बाद भी है नोटिस करो अधिक है यहां पर हम देखेंगे यह देखो इतने सब के बाद भी आपका फॉन में कोई वह देखो से मेरा तो फिर जब आपने यूटूब से सब देख लिया आपने बैटिक रिटर पर जंपर मार दिये खिक है मैं तो नहीं मुणने वाला आप ने ये रेजिस्टर पर जंपर मार दिया आपने सारे काम कर लिया अब आपने बोला कि योटूब में तीचरा वीडियो तो है नहीं है तो चलो बापस कर दो यह तो सैट भी मना पाएंगे यह तो नहीं बन पाएंगा सैट तो और फिर आपने वड़े इंस्टिटूट खोल के बैठे हैं यह हैं अरे दोस्तों इंजिरिंगी लेवल पर क्या चुड़ा वी क्या ही बूले अपने आपको कंपेर नहीं कर सता किसी से बड़ इतना है कि इतना है कि प्रॉपर चीज बताओ ना तो यह जो लाइन है आप चीजों में टाइम पास टाइम वेस्ट निंग करते हो इसको बनाएंगे प्रोब्लम यहीं से है दोस्तों यह जो लाइन पहली बात बता दो कि यह जो एरर आ रहा है यह बैटरी एरर नहीं है ठीक है यह बैटरी का एरर नहीं है बैटरी का एरर में बैटरी कॉंटेट अलग ही आता है यह चारजिंग का एर अरर है चारजिंग लोगो डो सकते हैं जो बिल्कुल दोसी बात दोस्तों यह जो लाइन है हमारे चारजिंग के ही जुड़ी होती है उसको कहता है isense की सप्लाइद और यह हमारे आई sense की सपड़ा ही है जो हमारी इस पावर को जा रही है यह दिख रहे हैज देखर rсти 157 CRB और यह 2039 इस पावड को जा रही है ज्याफ करना इस पावड के साथ ऐसे n homeland मैच होनी चाहिए और कैसे तो यह जो दिख रहा है यह जंपर में हटाता हूँ क्योंकि दोस्तों सिर्फ जंपर लगाने से कुछ नहीं होगा और सिर्फ एक जंपर मानने से कुछ नहीं होगा आपको लाइनों की जनकारी रखना पहुत ज़ुड़ी है अगर आप फील्ड में अंनित बैंने से काम करने में और ऑन लाइन झाले आप क्या हिसी इस भी सिखेली है के अउनलाइन तो इस बिल्ड़ी ानिती वहां है अगर भी में च्रण अ सबरहते हुत लगई निदो ऊक्षित है यह जंपर नहीं होगे किस में मारोगे यहां तो कोई पावड के लाइन सेंस ही नहीं हो तो इसका स्क्माटिक नहीं है फिर भी हमने पूरा ट्रेस कर लिया है उसको बना दिया है और यहीं ट्रेसिंग इसी लेवल पर ट्रेसिंग और ऐसी बोडों पर हम सिखाते हैं भाई समझ रहे हो जब तक बिना चार दिन जबकि चौते चौते दिन का गेरंटी देता हूं मैं कि आप पैसे बापस ले जाना और यह जो सीख के जाओगे ना तो आपको लगेगा कि मैं अब लाइफ के कितने साल बबात करिया अगर इस से टेली को माता तो मैं क्या नहीं बन सकता था हम तो अभिए हम क्या करेंगे ऐसी को उठाइए और फॉल्ट इस आइसी में है ना नहीं है फॉल्ट और यह सब टैंपरेचर आईडी के लाइन पर फॉल्ट नहीं है और ना ही इस जंपर में फॉल्ट है तो हमें उठाना है यह आइसी ब्लैक पेस्टेट बोर्ड है भी यह थोड़ा हलका सा बहुत आराम आराम से यह निकाल देना है ठीक है मैं बोर्ड निकाल रहा हूं इसका जो पत्र है उपर का तो देखे पत्रा निकाल लिया है तो पूरे यकीन है तो देखे मैं हीड देखे भी निकाल सता हूं बड़ अभी मैं इस पर अभी फ्लाइब रिस्त नहीं लोंगा क्योंकि मुझे हीड डेकर निकालूंगा तो पीछे यह मेरा अलाकि मैं अगर तीन सो डिग्री सेल्चस पर निकालूंगा तो नहीं होगा मुझे पता है बड़ फिर भी अभी तो फिलाल मैं इसकी जो यह ट्रक है यह भी बहुत अच्छी टेक है पत्रे की इसमें कोई कोंपनेंट और दोस से सीखो मैं आपको वह फोन चालू करवा दूंगा गैरेंटी के साथ बिना स्क्रमाइंटिक के क्योंकि मुझे पता है कि पत्रे निकालने के बड़ में फोन डाइड क्यों हो जाता है रिजन सारी बहुत कॉमन रिजन है उसका ठीक है तो अपन क्या करेंगे इस पावड को और इस पावड को अठाकर आपन काम करेंगे और आपन को इसकी चार्जिन सेंस की लाइन से जंपर लेना पड़ेगा कर अपन क्या त जंवकन करेंगे से कि लेड़ude आपन काम किन्व प्रोफनली खावड कर घसकी चार्बसतिक रहड़ 것으로 जचतれて हैं ज 농 er जा चे थो जाऌ में वीजिए तो आई सी निकाल दी है अब पैड़ों को ग्रीन करेंगे जढ़ाँ में लिए अभाँ लिए अभाँ वारा कि अई रता है झाल पाल झाल झाल मृ कहांग दोड़ ज़ग words तो दोस्तों अब हम यहां पर अपना एंट 13 चेक करेंगे क्योंकि एंट 13 हमारी आइशेंस की लाइन है तो यहां समें एभी स्टीडी गिनेंगे तो यह एन है और 13 तो 1 2 3 4 5 6 7 8 5 8 9 10 11 12 13 तो आप देखिए आप दोस्तों तो हमारा 13 का जो पॉइंट है पैड वो किस तरह से ब्लेक है आपर नोटिस कर रहे है और यही फॉल्ट है यह जो पैड है न यह जो पैड है न यह जो पैड है यह फॉल्ट है है बिसीकली अगर मैं इस पैड इक ये बात करूँ है यह आई सेंस का पैड है और यह पैड निकल चुका है यहां से ठीक है तो हम एक माइक्रो जंपर करेंगे यहां से हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ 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 है है कि अपैड अप्रश प्रेंट को ग्राउंड कर लिया यह चेक करने के लिए कि अगर वहाँ पर अब ग्राउंड आ जाता है तो मुझे ये चेक करने के लिए कि अगर माली जे ग्राउंड आ जाता है तो मुझे जंपर मानने मुझे माइक्रोजंपर करनी के जभुरत नहीं है मैं इसी पैट पर थोड़ा सा राणा देखे इसको फ्लैट कर लूँगा है तो मुझे जमपर मानने की माइक्रो जमपर की जवरुद नहीं है दोस्तों वो पैट जो है ड्राय हो चुकाता है तरह से उसका उपड़ का जो सिल्वर कोटिंग है वो खड़ गया है वल्लब जो रांगे का कोटिंग है तो यह देखे अब देखे पैड बन गया है बापस तो आपने देखा जैसे काला पैड साब बापस अपने सेब में यह आ चुका है ठीक है अब हम आईसी बिठाएंगे बापस माइको जमपडिंग करने के में जरूरत नहीं पड़ी है यह अच्छी बात थी टाइम बच गए हमारा टाइम सेव हो गया है तो हम अपना आईसी देख लेते हैं लगा सकते हैं रिबॉल करना पड़ेगा मीडेट एक में तो रिबॉल करना पड़ेगा इसको क्योंकि बहुत सारे पैड इसके राइस वोल्ड हो चुके हैं अच्छा नोटिस किसे आईसी में भी थो राइसा हलका सा आप देखिए कच्रा बहुत है दिख रहा है आप लोगों को वाडर डे में सेट होंगे यह पर पर बेम बहे हैं 4— 5 — 6 आप़ो कि अपमकर सावचा़ कि इसे ए है रहा है। इस खे बहा है जहा है यह थे प्ज़रा भाशना प्योंड़ेगा थहँना दाप बहा है reference जाल हो कर दोनी वल बाहो खून हो को बड़ा हो खून हो स neur हिया जब इसेता है लो गल, क की बलन सली कर दो बाला है वी हूवर प्रेस्ट बंदिगी है पेस्ट तो मैंने पीपीडी बना लिया दोस्तों अब पेस्ट लगा के ऐसी को रिबॉल कर लेते हैं पेस्ट बना लेते हैं और जो दावा करते हैं दूस्तों कि स्केमाटिक के भिदावा सब कर लेंगे तो दावे पूरे करें अपने फिर अब इतना है कि आप अगर एससे टेलिगों आएंगे तो आपको बिदावर स्केमाटिक पढ़ाऊंगा मैं चीजों को समझ रहे हैं मैं बोर्डू के स्कमाटिक की जबरत नहीं मुझे तो मेरा इसी रिवोल हो गया है अब आइसी लगा के आउपूट चेक करेंगे बदूट अब यह भी बदाना चाहता हूं कि अगर आप यह इसी निकालेंगे और इसको चेंज करेंगे आपका सेट चालू नहीं होगा ठीक है और वो क्यों नहीं होगा वो रीजन में आपको नहीं बताने वाला क्लास में बताऊंगा वो 6357 CRB अगर आप किसी दूसरे वोट से निकालेंगे तो क्यों चालू नहीं होगा और यह क्या रीजन है नहीं होगा पस्ट glorप आप के तो किसी कह को डहीं हो झीक है कืόगऑ प्रभल को बस्प Вас अग्चूकर लीजन हो प्रतार अवों किस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्षे म сможस ऑ nuts क्यों प्रतार अॅगवा हो मैं यहां जोगभगरा का चुण designing में आपकिमोंती अजय को अजय को है है इसे अजय को तो जुदिक आइची लख चुकी है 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 और हमने सब आइची को रबॉल करके लगाया है और पैड बनाने के जबर्वत नहीं पड़ी आप दोग देख लिया था कि पैड बनाने के जबर्वत क्यों नहीं पड़ी क्योंकि कार्वन जम किया था पैड के ओपर तो कि अब कि बोड़ के पीछे चेक करेंगे कि हमारा जो जी आर है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि अब कर देखे मेरे जंपर निकाल दिया था बीच में हम तो हुँ कि चेक करेंगे कि और रहे कि नहीं आ रहा है मैंटी बीटा देखें झींआ मूंट पे कर अब भी भी प्रेंट अब्शक चेक कर दो तब आना तो चाहिए ठीक है आ द गया कि सिजिया में आ है अब अगर नशेंपर मारेंं तो अमारा काम हो जाएगा तो आपन जंपर वाले आज में तो है नहीं तो जंपर तो नहीं माड़ेंगे क्योंकि मैं नहीं चाहता है कि जंपर से निकल जाए और दो दिन वार फिर बोर्ड बापस कस्ट्रण बोले और जंपर निकलता है यह दोस्तों आप कितने यूबी ग्लू लगा लो और वो टेक्निकली मैं आपको क्लास में रताऊंगा क्यों तो एक जीरोम्स का रेइस्टर यहां लगा देता हूं चीक है तो यह इस तो निकल के लगाता हूं ख对ह दो हिव में आके प्लिक यहaltro खचिए.. Dो तो यह रूं़्य को भी गदो क्लोंप तो यहAmerican को तो यह है आप कितना लेगा क्लोंना कितना झाल, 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 झाल झाल, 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 झा चलो कम प्रिवला का पैनली करीदिये अभी क्या है ये बूर में किसी को भी जूंगो तो उसको पता ही नहीं चलेगा कि मैंने किया क्या है सभी है इस बाद चेक कर लेंगे कि फाइनली चीजों को यहां से तो उपन के ही था यह भी पाना चाहिए प्यारी कुछ चलो दोस्तों चेक करते हैं रिजल्ट कि रिजल्ट क्या आया कर दोस्तों चाहिए लगा के चेक करेंगे कि ओन में है ठीक है लाल आना बंद हो गया है और आप देखेंगे पर्सेंटेज का साइन यह देखें तो पर्सेंटेज का साइन आ गया है और आपका फोन जो पहले एक लोगो दिखा रहा था अब यह आपका चार्ज मसी पर्सेट होने लगा है और आंपयर इसका 1.1 हो गया है मैं यह अपर्सेट कर आप नोटेश करो कि कैसे मैं यह फोन बनाया बिदाव स्कमाटिक के एक के अंदर पैड को धूर कर और यह फोन बना है क्योंकि लोगों ने इस फोन की यह जो हम ने लगाया मैं फिर से देखाना चाहता हूं क्योंकि लोगों ने सिब कि मिलाओं तो यह जम्पर देखते हैं और मार के आगे भर जाते हैं यह देखो यह वह वही कणेक्टर कहें कि कनेक्टर पर ले जमपर पूरे पाय दुखाड दिये हादकि एट वॉटर डेमिग सेट है और यहाँ पर देखें यह हमने रिजिस्टर लगाया था देख रही है तो यह वीडो कैसा लगे बताएगा जरूर और इस वीडो से सीखने को आपको बहुत कुछ मिला होगा आयो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना